Hi guys, welcome back to another video of koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और आज आप सभी के लिए बहुत सारी खुशखबरी आ चुकी है। और अभी के टाइम में सबसे बड़ी समस्या केवाईसी को लेके हो चुकी है। बहुत सारे पाइनियर्स ऐसे हैं जिनको नेम चेंजिंग के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, किसी स्टेप्स के अंदर प्रॉब्लम आ रही है। इन सभी चीज़ों का अब समाधान आ चुका है। मतलब कि आप सभी को फ़ोन के अंदर ही पर्सनल जो डिटेल्स है चेंज करने का ऑप्शन अब देखने को मिलने वाला है। वो कैसे देखने को मिलेगा मैं पूरा आज आपको बताने वाला हूं, जो pi network ने डिटेल में बताया है। और उसके साथ अभी pi network के पाइनियर्स के साथ एक फ्रॉड हो रहा है, उस फ्रॉड को आपको समझना पड़ेगा। अगर आप उस फ्रॉड के अंदर बाई चांस एंटर कर जाते हो कोई गलती से तो आपका अकाउंट प्रॉपर फिनिश हो जाएगा। तो उस चीज़ को भी जानना बहुत ज़रूरी है। और उसके साथ अभी एज अ ओपन मैनेट को लेके क्या चल रहा है, अभी टेस्टिंग कहाँ तक पहुँची है, वो सारी जानकारी मिलेगी। और उसके साथ pi network कब अपना ओपन मैनेट को लॉन्च करेगा, प्रॉपर डेट पता लगेगी। और pi network ने अब नई जगह पे अपनी पार्टनरशिप को स्टार्ट कर दिया है और उसके साथ कोलैबोरेशंस भी कर रहा है। एनएफटीज को लेके, ब्लॉकचेन्स को लेके, सभी चीज़ को लेके अपडेट है जो आज की वीडियो के अंदर आप सभी जानने वाले हो। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों यहाँ पे हमारा फर्स्ट अपडेट आ चुका है पाई ब्राउज़र से लेके, मतलब कि पाई मॉल को लेके। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हो किस तरीके से अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स को एज अ लिस्टेड किया जा रहा है। और उसके साथ यहाँ पे आप प्राइस देखो, ये बहुत सारे डिफरेंट स्मार्टफोन्स हैं। और यहाँ पे प्राइस की बात करें तो पॉइंट जीरो वन पाई देखने को मिलता है, पॉइंट जीरो वन पाई के आसपास हमें देखने को मिलता है। मतलब इतने कम पाई के कॉइन्स के अंदर हमें इतनी एक्सपेंसिव चीज़ें देखने को मिलती है। और यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है कि हर एक प्रोडक्ट को रखा गया है, चाहे वो बड़ा प्रोडक्ट हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हो, डिजिटल एप्लीकेशंस हो, कपड़े हो या कोई फूड हो या और भी कोई चीज़ है जो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है या नेसेसरी यूज़ होता है, उन सभी चीज़ों को यहाँ पे रखा गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में जो आप सभी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, वो है केवाईसी। और यहाँ पे आप सभी के लिए सोल्यूशन आ चुका है, केवाईसी अपडेट आ चुका है। यहाँ पे सबसे पहले बताया जा रहा है pi network ने अपनी जो केवाईसी है उसको एलिजिबल कर दिया है हर एक कंट्री के लिए, हर एक पाइनियर्स के लिए, चाहे वो किसी भी कंट्री के अंदर हो या किसी भी स्टेट के अंदर हो, हर के लिए अनेबल कर दिया है। और यहाँ पे आप सभी के लिए एक चीज़ है, newly KYC enable accounts will be apply, able to apply for KYC through the tentative KYC program. जो लोग नए लोग हैं अभी अप्लाई कर रहे हैं तो उनके अकाउंट को यहाँ पे टेंटेटिव केवाईसी प्रोग्राम के बिहाफ पे अप्लाई करने के लिए बोला जा रहा है, क्योंकि अभी pi network बहुत ज़्यादा स्टिक हो चुका है अपनी केवाईसी को लेके। और यहाँ पे साफ-साफ इन्होंने बताया है कि अभी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फेक एज अ पाई के अकाउंट को वेरीफाई कर रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो, pioneers as possible to pass KYC while catching and preventing as many fake and bot accounts as possible. तो इसी वजह से जितने भी फेक अकाउंट्स हैं उन सभी को रोकने के लिए pi network अपनी जो सिक्योरिटी है या जो अपने डॉक्यूमेंटेशन की बात करें, हर एक चीज़ को प्रूफ की बात करें, डॉक्यूमेंट्स की बात करें, इन सभी को थोड़ा टफ कर चुका है, मैं मानता हूँ, बट ये आप सबके बेनिफिट के लिए है, क्योंकि यहाँ पे लास्ट में एक लाइन लिखी है, but also fair to all human pioneers who have been mining honestly in their own accounts. मतलब कि जो लोग सही तरीके से माइन कर रहे हैं तीन साल से, चार साल से या कुछ महीनों से, तो उनके पास कम से कम कॉइन्स होंगे, है ना। जो सालों से माइन कर रहे हैं उनके पास एक अच्छा अमाउंट होगा कॉइन्स का, जो अभी कुछ दिनों से माइन कर रहे हैं उनके पास एक लिमिटेड कॉइन्स होंगे। बट जो स्कैमर्स हैं उनके पास बहुत ज़्यादा कॉइन्स हैं और वो यही टारगेट करते हैं कि किस तरीके से केवाईसी को कंप्लीट किया जाए, और केवाईसी एक बार उनकी कंप्लीट हो जाती है उस सिचुएशन में वो ओपन मेननेट का पार्ट बनेंगे। जैसे ट्रेडिंग स्टार्ट होगी अलग-अलग एक्सचेंजेस पे जो भी pi network का प्राइस आएगा वो सभी उनको मिलेगा। और उस सिचुएशन में होगा क्या कि जो रियल पाइनियर्स है उनको वो वैल्यूएशन नहीं मिल पाएगा, क्योंकि आप सही तरीके से मान लो आपने सौ कॉइन को माइन किया है और एक बंदा है जो कि स्कैमर है, उसने दो चार हज़ार से ज़्यादा एज अ कॉइन्स को माइन कर लिया है और वो एक अकाउंट को वेरीफाई नहीं कर रहा है, उसके पास ऐसे हज़ारों अकाउंट्स हैं। तो आप सभी अंदाज़ा लगा लो, आपका चाहे, अ, वन पाई का वैल्यूएशन सौ डॉलर भी आता है तो उस सिचुएशन में वो तो करोड़पति बन जाएगा और आप ऐसे ही नॉर्मल रह जाओगे, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लखपति बन पाओगे या नॉर्मल ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास जितने कॉइन होंगे उतना आपका वैल्यूएशन बैठेगा। तो ये कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पे सोचा जा रहा है, जैसे कि यहाँ पे लिखा गया डिटेल के अंदर। ओके, और इसी चीज़ को मैं आपको एक और डिटेल में क्लियर करता हूँ कि अभी हो क्या रहा है। यहाँ पे एक पाइनर ने पूछा है कि मेरे नेम के अंदर गलती है, यहाँ पे एरर शो कर रहा है, तो इस सिचुएशन में मैं इसको ठीक कैसे करूँ, क्या सोल्यूशन हो सकता है, मुझे गाइड कीजिए। तो पाई को टीम ने यहाँ पे बेसिकली बताया है कि आप सभी को चेंज के एक ऑप्शन को देखना पड़ेगा जो कि पाई एप्लीकेशन के अंदर होगा। उसके बाद आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को जो भी आपने गलत लिखी है, सरनेम, नेम या कोई भी चीज़ें हैं, उसको आप वहाँ पे रेक्टिफाई कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। एक बार वो अप्रूव हो जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो यहाँ पे आप सभी को देखने को मिलती है, जिससे कि आप सभी अपनी केवाईसी की जो भी गलतियाँ हैं, मतलब कि डॉक्यूमेंट्स के अंदर या पर्सनल इन्फॉर्मेशन के अंदर, वो सभी यहाँ पे आप एज अ चेंज कर सकते हैं। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे पूछा जा रहा है how much Pi coins basically you can achieve for financial freedom. तो आप सभी के पास कितने सारे एज अ कॉइन्स होने चाहिए कि कल को आप बहुत ज़्यादा अमीर हो जाओ, आपको पैसे की उतनी ज़रूरत ना हो। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या है आप अपने कमेंट बॉक्स में, मतलब हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और इसका सिंपल आंसर यही होने वाला है कि जिसके पास जितने ज़्यादा पाई के कॉइन्स होंगे वो उतना ज़्यादा वैल्यूएशन उठाएगा। तो ये चीज़ तो कंफर्म है, जैसा कि आप सभी जानते हो। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ जो कि आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं pi network के बैकबोन के बारे में।
बैकबोन बेसिकली क्या है, यहाँ पे पाई के सारे कंपोनेंट्स की बात की जा रही है कि पाई किस तरीके से एप्लीकेशन क्रिएट कर रहा है, किस तरीके से पाई एनएफटीज़ के अंदर, ब्लॉकचेन्स के अंदर, मेटावर्स के अंदर, इन सभी चीज़ों के अंदर काम कर रहा है और ये आने वाला फ्यूचर है। और उसके साथ यहाँ पे pi network अभी कोलेब्रेशंस भी कर रहा है, पार्टनरशिप्स भी कर रहा है। जैसा कि आप सभी को पता है, एशिया का सबसे बड़ा वेब थ्री अभी हुआ था, जहाँ पे बहुत सारे अलग अलग कंट्री के एक्सपर्ट्स आए थे और यहाँ पे प्रॉपर डिस्कशन किया गया था। बात करें pi network की मैसिव पाई कम्युनिटी के बारे में, तो आप सभी को पता है अमेरिका हो गया, यूएसए हो गया, नाइजीरिया हो गया, इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, फिलीपींस हो गया और भी जो बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, उन सभी कंट्रीज़ के अंदर आप सभी को देखने को मिलते हैं पाई के एज अ पाइनियर्स। और बहुत ही हाई लेवल पे अभी प्रमोशंस हो रहे हैं, लाखों रुपए खर्चा कर रहे हैं, जिससे कि जो लोग नहीं जानते वो भी इन सभी चीज़ के बारे में जाने। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये है कि जो भी आप फुटेज देखते हो सोशल मीडिया पे या जो भी आप पेमेंट्स, एक्सचेंजेस, बार्टर सिस्टम देखते हो, वो सब भी रियल होते हैं और पाइनियर्स से शेयर करते हैं जो उनके आसपास कोई एक्टिविटी इस टाइप की होती है। तो यहाँ पे कोई भी सेलिब्रिटी का यूज़ नहीं किया, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। ओके, और उसके साथ pi network आप सभी को यहाँ पे रिवॉर्ड्स भी प्रोवाइड कर रहा है, वो भी लाखों के अंदर। जिन लोगों ने एप्लीकेशंस क्रिएट की थी, टॉप टेन एप्लीकेशन को वेरीफाइड किया गया था, जिसके अंदर पाई शोरूम की एप्लीकेशन थी, पाई पेमेंट, पाई बैंकिंग, इस टाइप की एप्लीकेशंस थी। इन सभी को एज अ लाखों के रिवॉर्ड्स दिए जा रहे हैं उनके रैंकिंग के बिहाफ पे। एंड गाइस, अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आप सभी की अकाउंट सेफ्टी को लेके है। और यहाँ पे बताया जा रहा है currently there is a Facebook group with thirty eight thousand members in Vietnam. Vietnam के अंदर एक फेसबुक ग्रुप है जहाँ पे अड़तीस हज़ार से ज़्यादा लोग हैं और ये बेसिकली पाई का है। और यहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग को स्टार्ट किया जा रहा है। हाँ गाइस, बाइंग एंड सेलिंग को स्टार्ट किया जा रहा है और वहाँ पे बहुत सारे आपको लिंक्स प्रोवाइड किए जाते हैं, पेमेंट्स प्रोवाइड की जाती है। बताया जाता है कि अगर आप इतने पाई को दोगे, मतलब कि आपने मान लो एक पाई दिया तो हम आपको हज़ार डॉलर, पाँच सौ डॉलर ऐसे पे करेंगे। तो उस सिचुएशन में बहुत सारे लोग लालच में आ गए कि यार इतना ज़्यादा बड़ा अमाउंट मिल रहा है तो हम इसको एज अ पे कर देते हैं, या जो ये लिंक दे रहे हैं हमें उस लिंक में हम क्लिक करके अपनी डिटेल्स को फिल कर देते हैं। तो इस सिचुएशन में आप गलती करते हो, मतलब इस सिचुएशन में आप एंटर करते हो, आपने एप्लीकेशन खोला, अपनी डिटेल्स भरी, पासवर्ड फिल किया, उसके बाद आपका जो अकाउंट का पूरा एक्सेस होगा उस स्कैमर के पास चले जाएगा। तो प्लीज़ अगर आप ये गलती कर रहे हो तो बिल्कुल मत करना। आप सभी के मन में आ रहा होगा यार ये तो पाई का रियल अकाउंट होगा ना, क्योंकि यहाँ पे तो अड़तीस हज़ार फॉलोअर्स हैं, ठीक है, तो ये कोई छोटा नंबर तो है नहीं। पर दोस्तों यहाँ पे जो स्कैमर्स है इनकी छोटी टीम नहीं होती, बहुत बड़ी टीम होती है। और यहाँ पे आप सभी को बता दूँ एक चीज़, सोशल मीडिया पे फेक फैन फॉलोइंग भी बढ़ाई जाती है, मतलब कि फेक एज अ फॉलोअर्स भी बढ़ाए जाते हैं। तो आप सभी इस भ्रम में मत रहना कि थर्टी एट थाउजेंड फॉलोअर्स है तो ये रियल होगा और आप सभी को प्रॉपर वैल्यूएशन मिलेगा। और मैं नहीं चाहता कि अगर आप ये गलती करोगे उस सिचुएशन में आपका जितने भी साल की मेहनत होगी, तीन साल की, चार साल की मेहनत होगी, वो सारी एक बार में फिनिश हो जाएगी और पाई को टीम भी आपकी कोई भी हेल्प नहीं कर पाएगा इस सिचुएशन में, ठीक है। और किसी भी जगह पे आपको लॉगिन नहीं करना, ऑफिशियल कोई साइट होती है तो उसको आप फॉलो करो, या ऑफिशियल पाई की एप्लीकेशन है उसको फॉलो करो, या हमारे चैनल को फॉलो करो अपडेट्स के लिए। तो ये आपको एक्यूरेट चीज़ें मिलेंगी, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपकी मेहनत ख़राब हो। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हो pi network का एक सपोर्ट पेज है, जहाँ पे pi network अपनी सारी यहाँ पे बेस्ट इन्फॉर्मेशन जो भी रिसोर्सेज होते हैं उन सभी चीज़ों को यहाँ पे प्रोवाइड करता है। मतलब कि जो भी आप सभी के क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जितने भी पाइनियर्स के पूरे वर्ल्ड के अंदर, उन सभी की प्रॉब्लम्स को यहाँ पे डिस्कस किया जाता है, यहाँ पे अपडेट किया जाता है। तो अगर आपको लगता है तो आप इसको फॉलो भी कर सकते हो। यहाँ पे बेसिकली इनका मिशन यही है कि आप सभी को हर चीज़ के बारे में डिटेल में बताया जाए और आप सभी को ईजिली सारी चीज़ें पता लगे। अब हम बात करते हैं pi network का ओपन मेननेट आप सभी को कब लॉन्च होता हुआ देखने को मिलेगा। अब मैं डायरेक्ट डेट की बात करता हूँ। यहाँ पे आप सभी को देखने को मिल सकता है जून 28 को, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यहाँ पे 2022 लिखा है, पहले वो भी देख लो। तो मैं आप सभी को एक चीज़ कंफर्म करूँ, हमने सबने एक्सेप्टेशन बनाई थी कि 14 मार्च 2023 के आसपास हमें देखने को मिलेगा pi network का ओपन मेननेट, क्योंकि उस दिन पाई डे था, ठीक है। मतलब कि पूरे एज चार साल कंप्लीट हो चुके थे, एक वो बहुत ही स्पेशल डे था पाई के लिए और हम सबकी एक्सेप्टेशन थी कि उस दिन वो लॉन्च करेगा। पर हुआ क्या था, उस दिन pi network ने ओपन मेननेट को लॉन्च नहीं किया, बट उस दिन पाई ने अपने न्यू वेबसाइट को लॉन्च किया था, उसके साथ केवाईसी को बहुत तेज़ी से बढ़ा दिया था और उसके साथ एप्लीकेशन जो pi network ने 300 बनाई थी उसमें से जो अभी एप्लीकेशन बेहतरीन तरीके से काम कर रही थी उन सभी को रिवील किया था। और ये 14 तारीख को रिवील नहीं किया था, बेसिकली ये 15 तारीख के आई I mean mean, रात में जब स्टार्ट हुआ था ना, 12 या 1 बजे के आसपास सारी चीज़ें रिवील की थी मार्केट के अंदर, मतलब सब कुछ अपडेट किया था इन्होंने। तो ये हुआ था 14 मार्च के आसपास, ठीक है। अब हम बात करते हैं जून 28 स्पेशल क्यों है, इसी दिन हमें देखने को क्यों मिलेगा 2023 के अंदर। तो यहाँ पे ये सबसे बड़ा रीज़न ये है क्योंकि अभी दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली है केवाईसी कंप्लीट करना, दूसरा है यूटिलिटीज़। तो यूटिलिटीज़ के अंदर pi network बहुत अच्छे से काम कर रहा है, जैसा कि आप सब जानते हो। बार्टर सिस्टम की, पेमेंट्स की बात करें, एक्सचेंजेस की बात करें, सब सही चल रहा है। केवाईसी की भी स्पीड बहुत तेज़ी से बढ़ा दी गई है और हमने एस्टिमेशन लगाया है कि इस दो महीने के अंदर हमारे पास ये है कि केवाईसी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी सभी पाइनियर्स की, ठीक है। दो महीने हैं हमारे पास, साठ दिन है हमारे पास और उससे ज़्यादा ही दिन है हमारे पास बेसिकली देखा तो 28 जो है, और वो दिन जो है पाई का सेकंड डे स्पेशल है। तो मोस्ट ऑफ चांसेस ये बनते हैं और हर एक वेबसाइट ने इस चीज़ को कवर किया है। तो कहीं ना कहीं टेक्निकल बेस पे हम बात करें, अगर दो महीने के अंदर कंप्लीट हो जाती है केवाईसी सबकी, तब आपको देखने को मिलेगा ओपन मेननेट और फिर उसके बाद अलग अलग डिफरेंट एक्सचेंजेस पे pi network आ जाएगा एंड then आप उसकी ट्रेडिंग भी स्टार्ट कर सकते हो और आपको प्रॉपर वैल्यूएशन भी दिख जाएगा।
दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। I hope आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर दबा देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।